BHOOT KUCH NAHI. किसी बस्ती में एक बालक रहता था। वो बड़ा निडर था। घूमते घूमते वो अक्सर बस्ती के बाहर नदी के किनारे चला जाता था और थोड़ी ही देर वहां रुककर लौट आता था। उसके बाबा उसे बहुत प्यार करते थे। उन्हें लगा कि किसी दिन वो नदी में गिर न जाए, इसलिए एक दिन उन्होंने अपने बेटे से कहा, बेटे तुम अकेले नदी के किनारे मत जाया करो। बालक ने पूछा, क्यों? बाबा ने कहा, वहां भूत रहता है। भूत की बात सुनकर बालक के मन में इतना डर बैठ गया कि उसके लिए घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया। जरा जरा सी बात में भूत उसके सामने आ खड़ा होता। बाबा ये देखकर बड़े हैरान हुए। उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था कि बालक भूत की बात से इतना डर जाएगा। तब उन्होंने एक दिन बालक के हाथ में एक धागा बांध दिया और कहा, अब तुम्हें भूत से डरने की कोई जरूरत नहीं है। ये देखो, भगवान तुम्हारे साथ रहेंगे। बालक खुश हो गया। वो फिर बाहर घूमने जाने लगा। एक दिन संयोग से उसके हाथ का धागा टूटकर कहीं गिर गया। बालक घबराया हुआ बाबा के पास आया और खाली कलाई बाबा को दिखाकर बोला, बाबा भगवान चले गए, मैं अब क्या करूं? तब बाबा ने उसको समझाकर कहा, बेटे नदी के किनारे कोई भूत वूत कुछ नहीं था और न धागे में भगवान थे। ये तो हमारे बनाए हुए थे। आदमी को डरना नहीं चाहिए। जिसका दिल मजबूत होता है उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। बालक को जब असली बात समझ में आ गई और वो आनंद से रहने लगा।